So hello guys, आज हम लोग इस तरह का जॉइंट पास फोटो बनाना सीखेंगे। तो चलिए चलते हैं डेस्कटॉप के स्क्रीन पर। तो सबसे पहले हम लोग को यहाँ उस फोटो को ओपन करती हूँ। तो इस फोटो को हम लोग आज जॉइंट पास फोटो में कन्वर्ट करेंगे, इसका background भी रिमूव करेंगे। चलिए किस तरह से मैं एक सेकेंड में रिमूव करती हूँ। तो सबसे पहले गूगल ब्राउज़र खोल लेना है, उसके गूगल में remove background from image type कर देना है सबसे पहले। उसके बाद ये इंटरफेस खुल के आ जाएगा। सबसे पहला वाला आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के चला आएगा। तो आपको सबसे पहले अपलोड इमेज पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर इस तरह का आएगा, फिर अपलोड इमेज पर क्लिक करना है। उसके बाद डायरेक्ट आप अपनी फाइल को ओपन कर सकते हैं यहाँ पे। तो देखिए मुझे ये फ़ोटो को करना है, तो मैं ये फ़ोटो सेलेक्ट कर लेती हूँ। जैसे ही फ़ोटो को कैच करेगा देखिए इस तरह से चेंज हो गया। उसके बाद एडिट में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का background आ जाएगा। उसके बाद फ़ोटो और कलर, तो कलर में हम लोग को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद इतना सारा कलर आ जाएगा। आप इसमें से कोई भी कलर सेलेक्ट करके यहाँ पे लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं चेंज करके देख रही हूँ कौन सा सूट करेगा इसमें। तो मुझे ये वाला अच्छा लगा कलर, तो मैं इसको सेलेक्ट करती हूँ। उसके बाद डाउनलोड पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से डाउनलोड इमेज पर क्लिक करना है। तो ये देखिए मेरा डाउनलोड होके रेडी हो गया है। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले अब Adobe photoshop पर। Adobe photoshop को ओपन कर लेते हैं। थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है। लोडिंग होते ही आपको जाना है फाइल में। उसके बाद ओपन करना है वो फ़ोटो को जहाँ पे आपने रिमूव background करके रखा था। तो देखिए ये मेरा यहाँ पे है, तो इसको मैं यहाँ पे क्लिक करके रख लेती हूँ। क्लिक करने के बाद ये देखिए फ़ोटो आ गया। उसके बाद इसको क्रॉप कर लेना है। फ़ोटो पास फोटो के हिसाब से इसको क्रॉप करके एंटर कर देना है। क्रॉप टूल से क्रॉप करके इसको एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद ये देखिए इसका ब्राइटनेस थोड़ा घटा बढ़ा कर सकते हैं। कंट्रोल एल से और माउस की कर्सर से इसको अप डाउन कर सकते हैं, नीचे थोड़ा सामने करके। उसके बाद इसको सेट कर लीजिएगा अपने हिसाब से। ये देखिए मुझे तो ये मेरा देखिए सेट करने के बाद इसको हम लोग ओके कर देंगे। तो उसके लिए मुझे, मैं इसको यहाँ पे साइड में कर लेती हूँ, इसको थोड़ा सा छोटा करके। छोटा करने के बाद मुझे यहाँ पे फिर से न्यू में जाना है, फाइल में जाके न्यू में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मुझे एक पेज बनाना है फोर बाई सिक्स का, photo size four by six का पेज को बनाने ला है। विथ को फोर, हाइट सिक्स, इसको कुछ नहीं करना है। उसके बाद ओके। ये देखिए फोर बाई सिक्स का पेज हमारा रेडी हो चुका है। तो उसके बाद हम लोग को इस फोटो को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद मूव टूल को सेलेक्ट करना है। उसके बाद इस फोटो के ऊपर क्लिक करना है। फोटो को क्लिक करके आराम से ड्रैग करके दूसरा पेज पर ले जाके यहाँ पे रख देना है। अपने हिसाब से इसको छोटा बड़ा कर सकते। उसके बाद एडिट में जाना है। एडिट में जाने के बाद स्ट्रोक में क्लिक करना है। उसके लिए बॉर्डर सेलेक्ट करना है, कितना विड्थ रख सकते हैं, तो मुझे टू रखना है, तो मैंने ओके कर दिया। उसके बाद एक हाथ से अल्ट को दबा के, एक हाथ से माउस को दबा के इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद जब जितना आप कॉपी करेंगे तब तक आपको अल्ट को दबाए रखना है और माउस को मूव करते रहना है। तो देखिए ये मेरा सेट कर रही हूँ, तो ये पांच कॉपी बन। अल्ट को जब तक दबाए रखना है तब तक आपका सब कॉपी कंप्लीट नहीं हो जाता। अल्ट को दबाए रखना है और माउस को फ़ोटो पर ड्रैग करते रहना है। तो ये देखिए मेरा फ़ोटो एकदम कंप्लीट हो गया है यहाँ पे कॉपी करके। तो अब अल्ट को छोड़ देना है। उसके बाद आपको एरो को बटन से ठीक इसको शेड कर लेना है। ऊपर नीचे थोड़ा थोड़ा इधर उधर हुआ है तो इसको फिट कर लीजिएगा अपने हिसाब से। तो मैं इसको फिट कर लेता हूँ फटाफट से। तो ये देखिए मेरा सब सेट हो गया है फिट करने के बाद। अब इसको हमें देना है प्रिंट। प्रिंट को देने के लिए हम लोग पहले जाते हैं। उसके बाद हमें फाइल पे क्लिक करना है। उसके बाद प्रिंट विथ प्रेफरेंस। तो यहाँ पे हमें उसके बाद हमें पेज सेटअप पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद साइज़ में जाना है। सबसे पहले four by six, four into six को सेलेक्ट करना है। उसके बाद इसको पोर्ट्रेट पर ही पोर्ट्रेट पर ही रखना है। उसके बाद ओके कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्केल टू फिट मीडिया पर टिक कर देना है। तो ये देखिए इस तरह का फिर से। तो फिर प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद आपको सबसे पहले ध्यान देना है फ़ोटो फ़ोटोज़ प्रिंटिंग पर ही रखना है। उसके बाद यहाँ पे साइज़ में जाके फोर बाई सिक्स को सेलेक्ट करना है। उसके बाद और आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद उसके बाद फिर से ओके पर क्लिक करना है। तो ये देखिए हम लोग का प्रिंटिंग स्टार्ट हो गया है। तो मैं आप सभी को लाइव दिखाने वाली हूँ अभी प्रिंट करके।
तो ये देखिए गाइज, हम लोग का ये फोर बाई सिक्स का पेपर है, हम यहाँ पे प्रिंटर पे रख देते हैं। तो ये देखिए प्रिंटिंग होना स्टार्ट हो गया है, थोड़ा सा टाइम लेगा इसको। तो ये देखिए इसको पेपर भी अंदर ले चुका है, तो प्रिंट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तब तक हम लोग वेट करते हैं। तो ये देखिए प्रिंट होके आ रहा है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी में आया है। तो आप सब भी इजीली background रिमूव करके जॉइंट पास फोटो आराम से बना सकते हैं, जिस तरह मैंने इस वीडियो में दिखाया है आप सभी को। अगर आप सभी को थोड़ा सा भी मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरा वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और comment में भी बोलिएगा कि और किस तरह का वीडियो बनाए। तो देखिए मैंने सब कटिंग करके भी अब कस्टमर को देने के लिए रेडी करके रख चुकी हूँ। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।